हेलो एवरिवन नमस्कार हमारी यूटूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप देख रहे हैं कैप्पार्ण कूलर मोटर वाइनिंग का सेकिंड पार्ट यहां दोस्तों पहले पार्ट में हमने बताया था इस मोटर का जो है इसी कूलर मोटर है इसका डाट और इसके डेटा के साथ रनिंग कॉयल कैसे इस्टॉल करते हैं वो सारी चीज़े तो अब इस पार्ट में हम इसके कनेक्शन और स्टार्टिंग कोयल के बारे में चर्चा कर थी 1-4, 1-6 अब स्टार्टिंग की भी सेम पिछ रहेगी 1-4, 1-6 तो हमको स्टार्टिंग की इक्वाइल उठानी है और जो है 1-4 के अंदर डाल देनी है ठीक है और दो बीच में भरे उए स्लोट छोड़ने भरे वोई स्लोट वो छोड़ने जिसमें रनिंग का 1-6 एक से चार वाले की उपर स्टार्टिंग की एक से चार डालने है, रनिंग की एक से चार की उपर स्टार्टिंग की एक से चार डाल देनी है, ठीक है, और पेपर जो है, लगा देने है, तो यहां पे जो हैं साथ नमबर paper का use कर रहे थी और इसका data दोस्तों इसमें total 8 coil है चार running की है चार starting की है तो यहां पे देखिए coil को पीछे के तरफ कीच लेना है और coil को पीछे कीचने के बाद उसको थोड़ा सा set करिए और फिर उसका जो हिस्सा है जो राइट साइड का हिस्सा है उसको पकड़ना है राइट साइड से कोईल को ठीक है तो यहां से राइट साइड से पकड़के लेप्ट की साइड घुमाना है लेप्ट साइड घुमाना है और जो खालिस लोटेक से छे के लिए उसके अंदर जो ह फिर से डाल दिया तो एक से चार में एक बार एक से चे में दो बार को डाला जाएगा पेपर लगाए जाएगा सभी कोई सेम तरीके से डलेंगी तो मैं इसका डाटा बता रहा था यह दोस्तों 24 लोट की मोटर है इसका एक इंची स्टेटर साइज है कैप्टर नाम के कि अगया को रूनिंग और स्टार्टींग इसकी एक समान और एक समान इसकी डालेगी और फिछ एक से चार एक से च्छे है और आर्प्यम ये 1440 का काम करेगी क्योंकि फोर पॉल की मोटर है तो 1440 आप्यम ये जर्नेट करेगी तो हम सेकिंड कॉयल वी इसी तरह से डाल लेते है ठीक है तो जहां पर कोईल रिंग की सिंगल सिंगल डाली जिन सलोटों में उन दो सलोटों में इसका हमें उसी के उपर डाल लेना है इसको और बीच में दो सलोट छोड़ के भारे और जो खाली सलोट है एक से छे के उसमें कोईल को मोड़कर दो बार डाल लेना है सेम तरीक कैसे इस्टॉल करते हैं एंड सेकिंड पार्ट में हम यह कॉयल डालने के पसाथ अभी आपको इसके कनेक्शन के बारे में समझाएंगी कि इसके connection जो है कैसे करते हैं तो इस तरह से धीरे-धीरे करके आपको एक coil डालनी है ये motor जो है थोड़ा सा tightly बनती है वैसे ठीक है तो इसमें running coil तो आराम से डल जाते लेगी starting coil में थोड़ा सा जो है आपको tight हो सकता है बांदने में क्योंकि starting डालने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती हलकी सी ठीक है तो अपना जो है स्टेटर साइज जो आपके पास motor है उसका भली बात एक बड़ चेक कर ले और उसी के हिसाब से कोईल बनाए उसका completely data में वीडियो की description में लगा दिया हम हाँ से ले सकते हैं हैै अब अब आसे ही हम सेम तरीके से तीसरी कोईल इंस्ट्leल करेंगे बिल्कुल सेंख–4 scores एक बार लगा लगें एक से चय में दोबार मोडेंगे ल्ат से लेफट की तरफ मोडेंगी कोईल को ठीक है सbी कوائلों में 2-2 तार है एक इनर तार है, एक आउटर तार है आप किसी इनर किसी को भी आउटर मान सकते हूं तो इस तरह से आपको गॉस्ति आपको एक इस चैयर में एक बार डाल लेना है तो जदा तरकॉलर की मोटर जो होती है 24 लोट की लगबग सेम तरीके से रिवाइंड होती है लेकिन उनका डाटा अलग अलग होता है इसलिए हम अलग अलग कमपनी का जो मोटर होता है उसका वाइंडिंग का वीडियो हम डाल देते हैं ताकि आपको डाटा भी उसी के हिसाब से मिल सके तो तीन कोईल यह हैं डलने के बाद जो है चोती कोईल के बार यह है तो इस चोती कोईल को भी सेम तरीके से सेम प्रोसस से डालेंगे एक से चाहर के अंदर एक बार एक से छे में दो बार तो सेम तरीके से इसको हम डाल लिया है हमने वीडियो को थोड़ा थोड़ा कट किया है ताकि आपका टाइम बढ़ सके अब दोस्तो हम इसको आयल को जो है एक से छे में भी डाल लेते हैं तो ये काम करने के बाद आप इसके connection हम आपको बताएंगे तो connection की तरफ चलते हैं दोस्तों ये वाइडिंग हो चुकी है दोस्तों connection को आप द्यान से समझेना देखिए सभी तार मैंने चील दिये हैं सभी पर मैंने सिल्यू के टुकड़े लगा लिये हैं ठीक है अब connection की बार यह हैं तो सबसे पहले हम running के connection करेंगे तो running कोईल कौन सी है चार कोईल है एक दो तीन चार ठीक है और जो starting के यह भी चार है तो starting के तारों को मैं उपर कर देता हूं ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो तो starting के तार हमने उपर कर लिए हैं ठीक है अब सभी कोईल मेंगे इस कोईल में दो तार है इसकोईल में दो तार है इस कोईं से चार कोंब देते हैं तो अगली कोईल के इनर नार से दोस्तों हम इसको कनक्ट कर लेते हैं इस तरह से एक है दो तीन जैनि इनर से इनर आपको ज्वेंट करना है ठीक है एक तो यह कनेक्शन हो गया आप इसको गुमा लेते हैं अब दूसरी कोयल का आउटर तार बचा है इसको इस सैड की अगली कोयल के आउटर से जोड़ना है एक, दो, ती, एक से तीन में ठीक है इस तरह से उसके बाद दौस्तो इस कोयल का फिर इनर बचेगा ठीसरी का तो इस चोति के इनर से जूइंट कर देना एक, दो, ती, इस तरह से ठीक है, तो इसके साथ हम इसको जोइंट कर देंगे, दो, जोड़ा बच्चे का यह रनिंग जाएंगे, इसी तरह से हम जो स्टार्टिंग की है, उसको जोड़ करके से, अपर तो हम जोड़ कर देंगे, टीक है,पर दोस्तो, तो इसको हमने कवर के अवणर डाल दिया, झाल दिया है तो तीन मेरे अब हम इन स्टार्टिंग के करें स्टार्टिंग總 भसट है साइड यहां सेनगी इस साइड पर सकते हो कोई दिक्कत नहीं होती है कि तो हम उसको पहला कोयल मान सके हैं इसको पहला लीजिएं तू jos इसका भी जैसे हमने रणिंग में पहला था य िसका वह इकाऊटर तार हम छोड़ देते हैं और उसका इनर तार पकड़ती हैं पूसर इस इनर तार को दोसरी इसके साथ हम इसको जो है जो है जो है जोईंट करेंगे यह जोईंट हो गया इसके बाद इसको गुमा लेते हैं यहाँ पर देखिए फिर जो दूसरी को आइले स्टार्टिंग की इसका आउटर तार बच गया है इस आउटर को हम जो है अगली के आउटर से जोड़ेंगे या कि ठीक है उसके बाद दोस्तों तीसरी का इनर साय को कि यह बनेंगे उनको भी हम कर दें अंदर कर देत desen तो इस तरह दोस्तों हमारे के रणिंग के थे दो तार बचे हो लें की दोता बचे है अब स्टार्टिंग के दोतारणों में हुम उछा पीला वायर जोड़ुड़ूद दो PPLR तार दोदो दो लाल तार है जो के हम रुनिंग में लगाने वाले थोड़े से पतले है तो यहां पेFirst ा करने तो पतले तो यहां की नहीं को डेर यह ओ उसको हम राइन कि पतले यह फाहरो सबनार, घिक है तो हमें उसको जोड़ लेते हैं तो हमने स्लद्धन earlier जोड़ती है और फीक जोड़ फीरी उतलेकि दागा मार लेते हैं जलदी से कृम्त अब red लेते हैं सब्सक्राम हमसित करके आपको चला के दिखाते हैं प्रिंस प्राफरोम